कृति और पुलकित सम्राट की शादी हरियाणा के एक बड़े और भव्य होटल में धूमधाम से संपन्न हुई। यह जगह अपनी खूबसूरती और शानदार वातावरण के लिए जानी जाती है। शादी का आयोजन इतना भव्य था कि हर किसी की नज़रें इस पर टिकी रहीं। इस खास मौके पर कृति और पुलकित दोनों ही राजसी परिधान में नजर आए। कृति का लहंगा और पुलकित की शेरवानी ने इस शादी को और भी खास बना दिया। विवाह समारोह के दौरान सभी रस्में पारंपरिक और भावपूर्ण ढंग से संपन्न हुईं। इस विवाह समारोह में खाने पीने का भी खास इंतजाम था। विभिन्न प्रकार के व्यंजन और मिठाइयाँ परोसी गईं, जिसने सभी अतिथियों का दिल जीत लिया। संगीत और नृत्य का आयोजन भी खूब रहा, जिसमें सभी ने जमकर ठुमके लगाए। कृति और पुलकित सम्राट की शादी जिस होटल में हुई थी, वो होटल मनेसर में है। उस होटल का नाम ITC grand Bharat palace hotel है। ये होटल अरावली पहाड़ियों पर बसा हुआ है। 300 एकड़ में फैले इस खूबसूरत होटल से पहाड़ियों का नज़ारा साफ दिखाई देता है। इस होटल का डिज़ाइन किसी प्राचीन महल से कम नहीं है। देखा जाए तो यह होटल उदयपुर और जयपुर के महलों की बराबरी करता है। अब अगर बात करें इस होटल के किराए की, तो ये होटल बहुत महँगी है। इस होटल के एक स्वीट का किराया इक्कीस हज़ार पाँच सौ रुपये प्रति रात है, जिसमें केवल ब्रेकफास्ट शामिल है। और अगर किसी को लग्जरी कमरे के साथ पूल की सुविधा चाहिए होती तो उसके लिए एक रात का किराया पाँच सौ पचास रुपये है। ब्रेकफास्ट इस पैकेज में शामिल है। लंच और डिनर दोनों लेने वालों को एक्स्ट्रा पैसे देने होंगे। इस आयोजन में खर्च की गई भारी रकम के बावजूद कृति और पुलकित की शादी एक यादगार समारोह रहा। उनके परिवार, दोस्तों और चाहने वालों ने इस शुभ अवसर को पूरी तरह से एंजॉय किया और दोनों को उनके आने वाले जीवन के लिए ढेरों शुभकामनाएँ दीं। बात करें पुलकित सम्राट और कृति खरबंदा की फिल्मों की, तो दोनों ने ही अपने फिल्मी करियर में काफ़ी फिल्में की हैं। पुलकित सम्राट ने अपनी शानदार अदाकारी से फुकरे सीरीज में अपनी एक खास पहचान बनाई है। फुकरे के तीसरे पार्ट में भी उन्होंने अपने किरदार से दर्शकों को खूब एंटरटेन किया। यह फिल्म मृगदीप सिंह लांबा के निर्देशन में बनी और रितेश सिधवानी और फरहान अख्तर की एक्सेल एंटरटेनमेंट के बैनर तले रिलीज हुई थी। इस फिल्म में वरुण शर्मा, आर्चा चड्ढा, मंजोत सिंह और पंकज त्रिपाठी जैसे अन्य प्रतिभाशाली कलाकार भी नजर आए। फुकरे तीन को 28 सितंबर को रिलीज किया गया था। इसके के अलावा पुलकित सम्राट ने कई वेब सीरीज में भी काम किया है। दूसरी तरफ कृति खरबंदा अपने विविध किरदारों के लिए जानी जाती है और उन्हें अगली बार अबीर सेन गुप्ता की कॉमेडी फिल्म रिस्की रोमियो में देखा जा सकेगा, जिसमें वे सनी सिंह के साथ नजर आएंगी। यह फिल्म मई 2024 में रिलीज होने की उम्मीद है। उनके प्रशंसक इस फिल्म की रिलीज का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं, जिसमें कृति एक बार फिर अपनी अदाकारी का जादू बिखेरेगी।